स्टार प्लस के धमा केदार सीरिल गुमे किसी के प्यार में आए दिन ट्विस्ट पर त्विस्ट देखने को मिल रहे हैं। लेकिन शो की टी-ारपी रेटिंग बढ़ने का नाम नहीं ले रही है। इन दिनों गुम है किसी के प्यार में सवी और ईशान की कहानी खूब सुर्खियां बतोर रही है। जहां सवी एडमिशन के लिए खूब जगदो जहद कर रही है तो वहीं ईशान उसके रास्ते में रुकावत लाने का कोई मौका नहीं छोड़ रहा है। बीते दिन भी भाविका शर्मा और शक्ती अरोडा के गुम है किसी के प्यार में में देखने को मिला कि इशान जान बुझकर सवी से मुश्किल सवाल पूचता है लेकिन सवी उसका सही जवाब देती है। ऐसे में हताश होकर इशान सवी को बास्केट बॉल गेम के लिए चैल लगाएगा। लेकिन वो गलती से बास्केट तोड़ देगा। मौके का फाइदा उठाते हुए सवी गोल कर देगी और गेम में जीत जाएगी। सवी की जीत से शांतनू भी खुश होगा और बाकी स्टाफ मेंबर भी उसकी तारीफ करेंगे। लेकिन ईशान और यश्वन का मूँ उतर जाएगा। गुम है किसी के प्यार में, में सवी का एड्मिशन रोपने के लिए ईशान और यश्वन्त रोडा अटकाएंगे। वो उससे ट्रांसफर सर्टिफिकेट और फीस अगले दिन 11 बजे तक जमा करने के लिए कहेंगे। इस बात से सवी को जखका पहुँ जाएंगे। हालांकि इस बात का भी ईशा तोर निकाल लेगी। गुम है किसी के प्यार में, में एंटर्टेन्मंट का तर्का तब लगेगा। जब एक बार फिर रिवा के कारण ईशान का दिल तूटेगा। दरसल, रिवा वन मन्थ एनिवसरी पर ईशान के लिए गिफ्ट और कार्ज भेजेगी। रिवा के इन तोहफों से इशान का पारा सात्वे आस्मान पर पहुंच जाएगा और वह सारी चीजे तोड़कर वही पर फिक देगा। इशान का दोस्त उसे समझाने की कोशिश करेगा, लेकिन वो किसी की भी बात नहीं सुनेगा। फिल